नमस्कार, यूनिक आर्ट चैनल में मैं आपका स्वागत करती हूँ। आज हम इस वीडियो में उलन की सहायता से एक छोटा सा wash basin बनाने वाले हैं जो बहुत ही सुंदर दिखता है। तो चलिए शुरुआत करते हैं। तो पहले हम, हमें स्टोव की कटोरी लगेगी और उलन की सहायता से हम उसे रैप करेंगे। ठीक है, जैसे आपको वीडियो में दिख रहा है, उलन से हमें उसे अच्छी तरीके से रैप करना है। धागे को पास पास में ही रखना है, जिससे हमारी स्टोव की कटोरी नहीं दिखेगी और हमने जिस रैप किया है वो भी अच्छा तरीके से दिखेगा। ठीक है, इसलिए धागे को पास पास में ही रखना है और ये हमें करना है। अभी ये स्टोव की कटोरी आपको जहाँ पे बर्तन सामान मिलता है वहीं पे भी मिल जाएगी। ठीक है, ये छोटी साइज़ की है और इसमें हमें ये रैप करते जाना है आखिर तक। अभी इसमें आपके जितने भी ऊपर चेन आए कोई बात नहीं, इसमें सिर्फ पैटर्न फॉलो करिए। ठीक है, अटैचमेंट कर रहे हैं हम। देखिए स्लिप नॉट लेके हमें अटैचमेंट करनी है। तो ये है पूरी अच्छी तरीके से रैप हो गई। ठीक है, सिर्फ पैटर्न फॉलो कीजिए जैसे मैं बता रही हूँ उसी तरीके से। अभी दो चेन लिया, दो चेन लेने के बाद अभी हम ऊपर जितने भी हमारे चेन आए हैं उसमें हम एक एक सिंगल क्रोशेट बनाएंगे। आपके जितने भी आए हो आप उसमें एक एक ही सिंगल क्रोशेट बनाना। ठीक है, आ, कोई दिक्कत नहीं आएगी। मेरे जितने आए उतने ही आपके आने की कोई ज़रूरत नहीं है। आपकी, आपने रैप करते समय आपके जितने भी चेन ऊपर बने उसमें एक एक सिंगल क्रोशेट बना के ये राउंड कंप्लीट करना है। ठीक है, ये हमारा हो गया। अटैच करना है सेम तरीके से। पहले दो चेन लिए थे, उसके सेकंड चेन में स्लिप नॉट लेके हम क्लोज करेंगे। ठीक है, ये हो गया। ऊपर का धागा सीजर से कट कर लेना है और गांठ अच्छी तरीके से मार लेनी। धागे को स्लिप नॉट लेंगे। अभी हम नीचे से करेंगे। ये तो हमारा बेस बन रहा है। ठीक है, अभी जो नीचे धागे दिख रहे हैं आपको, वो दो धागे में ये स्लिप नॉट लिया हुआ धागा पहले तो अटैच कर लेना है, जैसे आपको वीडियो में दिख रहा है वैसे ही। अटैच करने के बाद दो चेन लेना है। ठीक है, अभी हम धागे के बीच में से हम दो दो धागे लेंगे, धागे के बीच में से सुई डालेंगे और धागा उसी से खींचेंगे, जिससे एक सिंगल क्रोशेट बन जाएगा।
मतलब नीचे हमें जो राउंड बनाने हैं वो लेने में हमें दिक्कत नहीं आएगी। अभी अगर आपके बहुत पास पास में चेन बन रहे हैं, दो की बजाय तीन आप धागे लीजिए, ठीक है, क्योंकि अगर बहुत पास में बनेंगे तो ऊपर लेने में दिक्कत होगी, इसीलिए एक बराबर डिस्टेंस लेके बनाना, बनाते हुए हम ये राउंड कंप्लीट करेंगे। और अटैचमेंट सेम तरीके से करेंगे, जो हमने चेन बनाई थी उसी में स्लिप नॉट लेके राउंड अटैच करेंगे और फिर से हम दो चेन लेंगे, ठीक है, दो चेन लेंगे हम। दो चेन लेने के बाद अभी देखिए सिंगल क्रोशेट हम ले रहे हैं, तीन हो गए, ये चार हो गया और ये पाँच। पाँच सिंगल क्रोशेट लेने के बाद छः नंबर की जो चेन है उसमें हमें छोड़नी है, छः नंबर की चेन छोड़ के हमें सात नंबर की चेन में एक सिंगल क्रोशेट लेना है और ऐसे ही करके हमें ये राउंड कंप्लीट करना है। आपके जितने भी आए, ठीक है, देखिए इस राउंड में अभी आगे मेरे बच रहे हैं सिंगल क्रोशेट, तो जितने भी आपके बचे उसमें आप एक एक सिंगल क्रोशेट ले लो। मतलब जहाँ तक ये पैटर्न फॉलो हो रहा है राउंड कंप्लीट कर लो, अगर बच गए तो उसमें सिंगल क्रोशेट ले लो। ज्वाइन करो सेम तरीके से स्लिप नॉट लेके, फिर आगे फिर से दो चेन। अभी चेन लिया हुआ एक और उसके आगे का हम स्किप कर रहे हैं। फिर से देखिए इस राउंड में हमें स्किप करते हुए जाना है। हर अगला सिंगल क्रोशेट बनाते समय एक एक आगे की चेन छोड़ते हुए हमें बनाना है। मतलब ये पूरे राउंड में हमें एक एक स्किप करते हुए ही सिंगल क्रोशेट बनाने हैं और राउंड कंप्लीट कर लेना है। अटैच करना है सेम तरीके से, जो चेन ली थी उसमें स्लिप नॉट लेके अटैच करेंगे, फिर से दो चेन ले लेंगे। अभी चेन लिया हुआ एक, उसके आगे एक बनाया और उसके आगे फिर से एक स्किप किया और उसके आगे ले लिया। मतलब एक बार सिंगल क्रोशेट बनाएंगे और उसके आगे का चेन छोड़ के उसके आगे एक बना देंगे और ऐसे ही करके ये राउंड कंप्लीट करेंगे। मतलब अभी हमें छोटा छोटा करते जाना है, है ना, ठीक है। देखिए अभी हमें जितना साइज चाहिए उतना हमारा बन के तैयार हो गया है। देखिए नीचे का बेस और ऊपर हमने थोड़ा सा क्लोज किया है राउंड, ठीक है।
अभी इसके आगे हम देखेंगे, इसके आगे फिर से दो चेन लेंगे और हर एक आपके जितने भी इस राउंड में सिंगल क्रोशेट बने हैं उसके ऊपर हमें उतने ही सिंगल क्रोशेट बनाते हुए जाना है। मतलब एक एक ही सिंगल क्रोशेट यहाँ पे आएगा हर राउंड में। और अटैच सेम तरीके से आपको करना है, जैसे कि हमने चेन ली थी उस चेन में सेकंड चेन में स्लिप नॉट लेके हमें अटैच करना है। मतलब हमारा राउंड भी हमें समझ में आएगा और शुरुआत और शुरुआत भी समझ में आएगी। ठीक है, सेम तरीके से देखिए, ऐसे ही कम नहीं करना और ज़्यादा भी नहीं लेना, जितने आपके आए उसमें हर एक चेन में एक एक सिंगल क्रोशेट। और सपोर्ट के लिए देखिए हमें एक लकड़ी अंदर डालनी है जो साइज़ में थोड़ी सी बड़ी हो, मतलब स्ट्रॉन्ग हो। देखिए मैंने डाल भी लिया और एक एक सिंगल क्रोशेट बनाते हुए मेरे को जितनी हाइट चाहिए मैंने उतनी बनाई। आपको कम चाहिए तो कम किए करिए, ज़्यादा चाहिए तो ज़्यादा। अब यहाँ से हम राउंड बढ़ाएंगे। ठीक है, हमने दो चेन ली, उसके बाद में एक सिंगल क्रोशेट लिया और उसके आगे की चेन में दो सिंगल क्रोशेट लिए। ऐसे ही हमें ये राउंड कंप्लीट करना है, मतलब एक चेन में एक सिंगल क्रोशेट, उसके आगे की चेन में दो सिंगल क्रोशेट। ऐसे ही करते हमें ये राउंड कंप्लीट करना है क्योंकि यहाँ से हमारा राउंड बढ़ेगा। एक चेन में एक, दूसरी चेन में एक ही चेन में दो कंप्लीट करना है। सेम तरीके से अटैच करना है स्लिप नॉट लेके, फिर से एक चेन लेंगे। अभी देखिए एक चेन लिया हुआ है, उसके आगे एक, मतलब दो सिंगल क्रोशेट लेने के बाद हम तीन नंबर की चेन में एक ही चेन में दो सिंगल क्रोशेट बनाएंगे। देखिए दो सिंगल क्रोशेट लेने के बाद तीन नंबर की चेन में एक ही चेन में दो सिंगल क्रोशेट हो गया, राउंड हो गया। सेम तरीके से अटैच कर लो, स्लिप नॉट लेके अटैच करना है और फिर से एक चेन। अभी उसके आगे देखिए एक सिंगल क्रोशेट बनाया, उसके आगे एक और उसके आगे फिर से एक सिंगल क्रोशेट। अभी ये राउंड में हम एक एक सिंगल क्रोशेट बना रहे हैं हर चेन में। ठीक है, हर चेन में एक एक सिंगल क्रोशेट बनाएंगे। अटैच कर लेंगे सेम तरीके से और फिर से एक चेन लेंगे। अभी देखिए उसके आगे एक सिंगल क्रोशेट, उसके आगे एक सिंगल क्रोशेट, तीन सिंगल क्रोशेट होने के बाद चार नंबर की चेन में एक ही चेन में दो सिंगल क्रोशेट। ठीक है, मतलब पहले तीन चेन में एक एक सिंगल क्रोशेट और चार नंबर की चेन में एक ही चेन में दो सिंगल क्रोशेट।
आपके जितने भी आए यहाँ यहाँ से यहाँ बनाए हैं, अगर बच रहे हो वहाँ पे सिंगल क्रोशेट बना लो। और ये भी राउंड कंप्लीट करना है, सेम तरीके से अटैच करना है और फिर से एक चेन लेनी है। चेन ली हमने। अब इस राउंड में हम एक एक सिंगल क्रोशेट लेंगे, ठीक है। एक एक सिंगल क्रोशेट हम बनाएंगे इस राउंड में। राउंड अटैच कर लिया हमने सेम तरीके से और फिर से एक चेन ली। अभी देखिए ये दो हो गए, ये तीन और ये चार। पहले चार चेन में एक एक सिंगल क्रोशेट और पाँच नंबर की चेन में एक ही चेन में दो सिंगल क्रोशेट। ये भी राउंड हम कंप्लीट करेंगे और सेम तरीके से अटैच। तो देखिए ये हमारा नीचे का पूरा बेस बनके रेडी है। अभी हमें और एक बड़ी कटोरी लगेगी, वैसे ही स्टोकी कटोरी जैसे हमने छोटी ली है, और उसी तरीके से हम इसे भी रैप कर लेंगे उलन की सहायता से और ऊपर की तरफ एक एक सिंगल क्रोशेट का एक राउंड कंप्लीट कर लेंगे। जैसे उसमें किया था सेम तरीके से इसमें भी करना है और नीचे से भी सेम तरीके से हम ये करेंगे। तो इसमें हमने तीन तीन धागे लिए, उसमें कैसे हमने ज़्यादा पास नहीं ज़्यादा दूर नहीं ऐसे धागे लिए थे, तो इसमें भी आप वैसे ही करना, ठीक है। यहाँ पे हम अटैच करेंगे, ठीक है, ये हम अटैच करेंगे। तो इसीलिए ध्यान में रखना, जितने नीचे हमारे सिंगल क्रोशेट बने हैं उतने ही ये रिंग में आने चाहिए, या रिंग में जितने हो उतने नीचे रहने चाहिए। तो आप क्या करिए, पहले रिंग में के गिन लेना और उसी हिसाब से नीचे एडजस्ट करना। अगर ज़्यादा है तो कुछ स्किप कर लो, अगर कम है तो एक ही इसमें दो ले लो, ठीक है। अभी हम अटैच करेंगे, तो अटैच कैसे करेंगे देखिए, सेम तरीके से इसीलिए आना चाहिए कि दोनों भी एकदम बराबर से अटैच होने चाहिए, एक बाजू में नहीं जाना चाहिए जिससे वो टेढ़ा दिखाई दे। इसीलिए हमें दोनों इसमें सेम ही सिंगल क्रोशेट बनाने हैं या चेन बनानी है, जितने उसमें है उतने ही इसमें भी। अभी अटैचमेंट करेंगे। अटैचमेंट करने के लिए हमें अभी रिंग में तो हमारा चल रहा है धागा, अभी वो धागा लेके आगे की चेन में जहाँ से हमें स्टार्ट करना है पहले अटैच कर लो, फिर आमने सामने वाली दोनों चेन ले लो उसके आगे की और धागा डाल के एक स्लिप नॉट लेना है। यहाँ पे सिंगल क्रोशेट नहीं बनेगा, स्लिप नॉट बनेगा। देखिए ऐसे ही करते हमें अटैच करना है। यहाँ पे सिंगल क्रोशेट नहीं लेना है, स्लिप नॉट लेके ही अटैच करना है, धागा डायरेक्ट निकालना है और अच्छी तरीके से अटैच कर लो। देखिए ये हमारा अटैच हो गया। तो ये पूरा नीचे का बेसिंग का पार्ट बन के तैयार है। और अंदर थोड़ा सा कॉटन डाल लो, जिससे जो हमने सपोर्ट के लिए लकड़ी डाली थी तो वो अच्छे तरीके से पैक बैठ जाए। अभी हमें एक ऐसा कार्ड शीट लगेगा, ये सर्कल और नीचे थोड़ा सा लंबा, और इस पे हम मिरर लगाएंगे जो कि मैंने लगाया हुआ है गोल राउंड का। अभी हमें ऐसे ही बनाना है तो पहले मैजिक रिंग लेनी है। मैजिक रिंग में छः सिंगल क्रोशेट बनाएंगे, उसके ऊपर डबल कर देंगे, एक ही इसमें दो, और उसके ऊपर एक सिंगल क्रोशेट और आगे की चेन में दो सिंगल क्रोशेट, और उसके आगे की राउंड में दो सिंगल क्रोशेट, तीन नंबर की चेन में दो सिंगल क्रोशेट, और उसके आगे की राउंड में तीन सिंगल क्रोशेट लेंगे पहले तीन चेन में, और चार नंबर की चेन में दो, और फिर से आगे के इसमें चार सिंगल क्रोशेट बनाएंगे और पाँच नंबर की चेन में दो, और आखिर के इसमें पांच सिंगल क्रोशेट बनाएंगे और छः नंबर की चेन में एक ही चेन में दो, और ऐसे हम ये राउंड कंप्लीट करेंगे। मतलब बढ़ाते हुए जाएंगे छः तक, मतलब पाँच सिंगल क्रोशेट तक बनाते जाएंगे। ठीक है, देखिए ये साइज़, ये साइज़ का होने तक बनाइए, आपको जिस साइज़ का चाहिए उस साइज़ का। अभी देखिए ये राउंड हमें गैप बीच में छोड़ना है क्योंकि नीचे लंबी पट्टी है, तो हम वहीं से उल्टा करते हुए जाएंगे और बीच में की जो चेन है वो छोड़ देंगे। तो देखिए यहाँ पे दो चेन ली है मैंने और यहाँ पे हम डबल क्रोशेट बनाएंगे। तो मैंने पहले एक डबल क्रोशेट बनाया और उसके बाद में आगे की चेन छोड़ दी है और उसके आगे की चेन में डबल क्रोशेट बनाया। मतलब ऐसे ही करते जाना है आपको। एक पहले डबल क्रोशेट बनाओ पहली चेन में, दूसरी चेन छोड़ के तीसरे नंबर की चेन में एक डबल क्रोशेट फिर से बनाओ। मतलब हर एक डबल क्रोशेट बनाते समय उसके आगे की एक एक चेन हमको स्किप करते हुए जाना है, जिससे हमारा जो मिरर है उसके अंदर बराबर से बैठ जाएगा। देखिए जैसे वीडियो में आपको दिख रहा है वैसे ही आपको ये राउंड कंप्लीट करना है। बीच में के वो हमने छोड़ दिए। देखिए ये बराबर से बैठ भी गया। अभी जो हमारा स्टार्टिंग है वहाँ तक हमें चेन लेना है, तो आपका जितने भी चेन आएंगे आपको उतने चेन लेना है। और जो हमने स्टार्टिंग में चेन बनाई थी उसके सेकंड नंबर के चेन में हमें अटैच करना है स्लिप नॉट लेके। देखिए ठीक है, ये हमने अटैच कर लिया। तो वहीं से टर्न कर लो और फिर से एक चेन बना लो। अभी जितने चेन लिए थे हमने उसमें हर एक चेन में एक एक सिंगल क्रोशेट बना लो, जिससे हम नीचे का जो कार्डशीट का लंबी पट्टी है उसमें हम अभी उसको कवर करेंगे उलन की सहायता से सिंगल क्रोशेट बनाते हुए। ठीक है, जितने भी आपके चेन है टाइट ले लो, मतलब सर्कल भी अच्छा दिखेगा, कहाँ से अटैच किया वो भी नहीं दिखेगा। तो अभी यहाँ पे हमें पूरा राउंड कंप्लीट करना है, तो हमें यहाँ पे सिंगल क्रोशेट बनाते हुए जाना है, आगे से पीछे से, आगे से पीछे से, ऐसे ही करते हुए। यहाँ पे अटैचमेंट कहीं पे भी नहीं करना, डायरेक्ट किया तो भी चलेगा। यहाँ पे हमें सीधे ही बनाते हुए जाना है, जैसे राउंड कंप्लीट करते हैं वैसे, सिर्फ अटैचमेंट नहीं करना है। ठीक है, हर, हर एक चेन में एक एक सिंगल क्रोशेट बनाओ। अभी आपके साइज़ पे डिपेंड है, आपने नीचे का साइज़ कितना लिया है और अपने चेन कितने लिए हैं। तो इसमें भी बहुत आसान है, सिर्फ पैटर्न ही फॉलो करना है। वीडियो देख के भी आपको समझ में आ गया होगा, बनाने में एकदम इजी है और बनाने के बाद दिखाई भी वेरी अच्छा लगता है। ठीक है, देखिए ऐसे ही पूरा राउंड राउंड करते हुए हमें आखिर तक जाना है और आखिर में पैक कर देना है, जैसे हमने राउंड अटैच किया था। देखिए ये मेरा हो गया पूरा अच्छी तरीके से। अभी ये हम अटैच करेंगे ऊपर की जो स्टोव की कटोरी है वहाँ पे, जहाँ पे आपको अच्छा लगे वहाँ पे आप अटैच कर लो। इसी तरीके से हम ये अटैच करेंगे। तो सुई की सहायता से हम अटैच करेंगे। तो बराबर पहले ऊपर से स्टिचेस लगाना और फिर बाद में नीचे से, मतलब ज़्यादा हिलना नहीं चाहिए, अच्छी तरीके से वो अटैच होना चाहिए। इस तरीके से आप ये अटैच कर लो। ठीक है, देखिए ये अटैच हो गया बराबर से। अभी हम नल बनाएंगे तो उसके लिए मैजिक रिंग ली है, उसमें एट सिंगल क्रोशेट मैंने बनाए हैं और ऐसे ही एट सिंगल क्रोशेट बनाते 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 हुए ये मैंने इतना कंप्लीट किया है। तो आपको जितनी हाइट चाहिए नल की उतना आप बना लो। ठीक है, ठीक है, ये बना लिया है। अभी नल को आकार देने के लिए हम उसमें तार वगैरह कुछ डालेंगे। तो आपको ऐसे ही तार डालनी है जिससे नल का शेप भी अच्छे तरीके से बैठा रहेगा। और जो हमने पीछे जो कार्ड शीट लगाया है मिरर में, उसमें आपको जहाँ ठीक लगे वहाँ पे बीच में बराबर से उस बनाए हुए नल को अटैच कर लेना है। ठीक है, और नल का शेप आप दे दो, मतलब अंदर तो तार तार डाला है तो वो शेप भी अच्छी तरीके से आ जाएगा। अभी ऊपर हम ऊपर का छोटा सा ऊपर जो रहता है वो हम बनाएंगे। तो उसके लिए सेम जहाँ पे आपको बनाना है वहाँ पे क्या करो, पहले स्लिप नॉट लेके धागा अटैच करो और छोटा सा सर्कल बनाओ। अंदर से आपको जहाँ पे भी जगह दे दिखाई दे रही है वहाँ पे एक एक सिंगल क्रोशेट बनाते हुए आपको वो एक छोटा सा सर्कल करना है। एकदम छोटा सा बनाना है, ज़्यादा बड़ा नहीं। मतलब हमने जो नल बनाया है उसको भी अच्छी तरीके से सूट करना चाहिए। ठीक है, तो वैसे ही बनाते चलना, मतलब सर्कल कंप्लीट होने के बाद वैसे ही सेकंड करना, थर्ड करना, और हर सर्कल सर्कल बनाते समय एक एक चेन स्किप कर देना, जिससे सर्कल ऊपर जाते समय छोटा हो जाएगा। और पानी चालू करना बंद करना जिससे हम ये करते हैं वो भी बन जाएगा। ठीक है, तो इसमें भी आप अपनी मर्जी से बना सकते हो। आपने नल बड़ा बनाया है तो वो भी बड़ा बनाओ, और मीडियम बनाया है तो मीडियम बनाओ। एक एक छोड़ते हुए जाओ जिससे वो अच्छे तरीके से बन जाएगा। ठीक है, और स्किप करते गए तो क्लोज भी हो जाएगा। इसीलिए बनाने में बहुत ही इजी है और ज़्यादा कुछ उलन भी नहीं लगता है और ज़्यादा समय भी नहीं लगता है बनाने के लिए, इसलिए आप इसे आसानी से बना सकते हो और बनने पे बहुत खूबसूरत भी दिखता है। ठीक है, ये हो गया। और धागा जो है कट कर लो।
और जो भी धागे बच रहे हैं आपको वो सुई की सहायता से अंदर की ओर खींच के और फिर एक्स्ट्रा के हैं वो कट कर देने हैं, जिससे हमने जो बनाया है वो अच्छा दिखे। धागे अगर बाहर दिखेंगे तो वो उसमें फिनिशिंग नहीं दिखेगी, तो धागे छुपा लो अंदर की ओर खींच के, फिर बाद में एक्स्ट्रा का जो है वो कट कर लो। ठीक है, देखिए सब जहाँ पे भी हमने नीचे जो बेसिंग बनाया उसमें भी धागे बच रहे हैं, आपको सेम तरीके से वो धागे को छुपाना है, जिससे हमने जो बनाया है उसमें फिनिशिंग और वो अच्छी तरीके से दिखाई दे। देखिए, और ये अभी हमने वहाँ पे जो, हाँ, यहाँ पे हमें अटैच करना है अच्छी तरीके से। यहाँ पे अटैच आपका अच्छी तरीके से नहीं हो रहा है, पीछे से तो ये मोड़ देना है, अभी नहीं हो रहा है तो सुई की सहायता से अटैच कर लो। ठीक है, देखिए ये बहुत आसान हमारा बेसिंग बनके तैयार है। ठीक है, और बाद में ये मिरर हटा लो, जो हमने लगाया है कागज़ वो हटा लो। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। आपको वीडियो पसंद आए तो हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।